इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं गुणायतन परिवार।
एक आदमी बड़ी तेज गति से चला जा रहा था। रास्ते में उसे टोकते हुए किसी ने पूछा, भाई कहाँ जा रहे हो? उसने जवाब दिया, पता नहीं। तेज गति से जाते हुए व्यक्ति को टोक कर पूछा, कहाँ जा रहे हो? जवाब दिया, पता नहीं। उसने पूछा, आ कहाँ से रहे हो? कहा, पता नहीं। सामने वाला आश्चर्यचकित रह गया और हैरान होकर उसने पूछा, भैया कहाँ जा रहे हो, कहाँ से आ रहे हो? पता नहीं। क्यों जा रहे हो? बोले, पता नहीं। अब तो एकदम हैरान रह गया और ऐसी हैरानी भरे शब्दों में उसने बोला, भैया कहाँ से आ रहे हो पता नहीं, कहाँ जा रहे हो पता नहीं, क्यों जा रहे हो ये पता नहीं, तो भैया मेरे ये तो बता कि तू है कौन? जानते उसने क्या जवाब दिया? उसने कहा, ये भी पता नहीं। ऐसे आदमी को हम क्या कहेंगे? क्या कहेंगे? हाँ, पता नहीं, है ना। काश हमें पता लग जाए कि ऐसा आदमी क्या है। यथार्थ ऐसे व्यक्ति को पागल के अलावा और कुछ नहीं कहा जा सकता, पर वो पागल कहीं और नहीं, कहीं अपने भीतर तो नहीं बैठा है। हमें ये देखने की ज़रूरत है। हम जीवन जी रहे हैं और जीवन का एक लंबा भाग हमने यूँ ही व्यतीत कर दिया। हम जी रहे हैं पर क्यों जी रहे हैं इसका कोई पता है? हमारा जीवन पूर्णतः उद्देश्य विहीन बना हुआ है। संत कहते हैं, उद्देश्य विहीन जीवन अर्थपूर्ण नहीं होता। जीवन का कोई ठोस उद्देश्य होना चाहिए।
अधिकतर लोगों के जीवन का कोई उद्देश्य नहीं, और यदि किन्हीं का उद्देश्य है भी तो बड़ा उथला उद्देश्य है। आप अपने अंतर मन में उतर करके देखिए, आपने अपने जीवन का ध्येय क्या बनाया, क्या सोच करके जी रहे हैं? बच्चा पैदा होता है, थोड़ा बड़ा होता है तो सोचता है मैं कुछ पढ़ लिख लूँ, पढ़ लिख जाने के बाद अच्छा जॉब मिल जाए, अच्छा पैकेज मिल जाए, अच्छी पोस्ट मिल जाए, अथवा अच्छा व्यापार, अच्छा कारोबार हो जाए, फिर अच्छी जगह शादी हो जाए, अच्छा घर बस जाए, फिर बच्चे हो जाएं, परिवार बढ़ जाए, फिर घर मकान संपत्ति हो जाए। यही सब ना सब सोचते रहते हैं। बोलो, आपके जीवन का क्या उद्देश्य? यही सब उद्देश्य। बिना प्लानिंग के तो आप लोग चलते नहीं हो, दिमाग में कुछ कुछ चलता रहता है। अभी हमने एक छोटा मकान बनाया है, अब बड़ी जगह में एक बड़ा मकान और बना लेंगे। अभी हमने एक छोटी गाड़ी खरीदी है, अब लग्जरी गाड़ी और खरीद लेंगे। अभी तक एक कारोबार है, अब दो चार कारोबार और बढ़ा लेंगे। सेकेंड थर्ड स्टेप में हमने ये प्लान कर रखा है। दुनियादारी की बातों के विषय में तो मनुष्य सोचता है, लेकिन अपने विषय में बिल्कुल नहीं सोच पाता। बल्कि मैं ये कहूँ कि सारा जीवन दुनियादारी और गोरख धंधे में ही खो देते हैं। क्या सोच रहे हैं, क्या प्लानिंग है हमारी, और इसका अंत क्या है? बहुत पहले कुछ पंक्तियां, किसी की पंक्तियां पढ़ी थी। इस जहां में न जाने क्या कार नुमाएं कर गए, इस जहां में न जाने क्या कार नुमाएं कर गए, बीए किया, एमए किया, नौकर हुए, पेंशन मिली और मर गए। यही है ना। पैदा हुए, व्यापार सीखा, धन कमा, बूढ़े हुए। पैदा हुए, व्यापार सीखा, धन कमा, बूढ़े हुए, और बंधु जन को सौंप कर धन इस जहां से चल दिए।
यही कहानी है ना, सबकी यही कहानी है। संत कहते हैं ये तो तुम अनादि से करते आ रहे हो, आज तक तुमने केवल और केवल यही किया है। दुनियादारी और गोरख धंधे के अलावा तुमने आज तक किया क्या है बोलो। संत कहते हैं यही मनुष्य को विचार करना चाहिए और इसी पर विचार करके अपने जीवन की दिशा बदलनी चाहिए। और ये तब संभव होगा जब व्यक्ति अपने आप को पहचानेगा, मैं कौन हूं और मेरा क्या है। अपने आप को पहचाने, अपने आप को जाने, अपने आप को समझे। सबसे बड़ी विडंबना तो ये है कि व्यक्ति खुद से अनजान होकर के जीता है, सतही स्तर पर जीता है। जो दृश्य जीवन को ही सर्वस्व मानता है वह केवल बाहर की व्यवस्थाओं के भी विषय में सोचता है, और जो दृश्य जीवन से परे अपने अंतस के जीवन को पहचानता है वो अपने जीवन को भीतर से संवारने का प्रयत्न करता है। पहचानो तुम्हारे जीवन का उद्देश्य क्या है। ज़्यादातर लोगों का एक ही ध्येय बन गया है, वह है पदार्थ और पदार्थ जन्य भोग। केवल बाह्य उपलब्धि को ही अपने जीवन का ध्येय बनाना भयानक भूल है। हमें पदार्थ से परमार्थ की ओर देखना चाहिए। चार स्थितियां: पदार्थ, परमार्थ, यथार्थ और अर्थ। चार शब्द हैं: अर्थ, पदार्थ, परमार्थ और यथार्थ। हमारी दृष्टि किस पर? अर्थ पर, पैसों पर। तो पैसा तुम्हारे इस जीवन के गुजारे में थोड़ा साधन बन पाएगा, लेकिन ये तुम्हारे साथ जाने वाला नहीं है। इनसे तुम्हें सुविधाएं मिल पाएगी पर संतुष्टि नहीं मिल सकेगी। ये तुम्हें अनुकूलता दे सकेगा, प्रसन्नता नहीं मिलेगी। ये तुम्हें सामग्री दिला सकेगा, शांति नहीं। जीवन के अब तक के अनुभव को टटोल कर देखिए, पैसे से हमने क्या-क्या पाया, बोलो क्या-क्या पाया? पैसा क्या दे सकता है और क्या नहीं, कभी सोचा आपने? हाँ, पैसे से मकान बना सकते हो, आराम नहीं। पैसे से बिस्तर खरीद सकते हो, नींद नहीं। पैसे से भोजन खरीद सकते हो, भूख नहीं। पैसे से सुविधा जुटा सकते हो, शांति नहीं। उसकी एक अपनी सीमा है। लेकिन जिनकी दृष्टि केवल अर्थ केंद्रित होती है, वो केवल और केवल पैसे को ही प्रमुखता देते हैं। ये जानते हुए भी कि पैसे की एक सीमा से अधिक अहमियत नहीं है, फिर भी पैसे के पीछे पागल होना कहाँ की समझदारी है, कहाँ की समझदारी है। एक विचारक संत ने अपने एक धनपति सेठ को, जो उनका भक्त था, पर पैसे का बड़ा अभिमानी और आसक्ति रखने वाला, उसने उससे पूछा, ये बता, तुम्हें बहुत जोर की प्यास लगी हो, प्यास के मारे प्राण निकलने को हो, और उस समय तुम्हारे पास जो कुछ हो, मेरे पास एक लोटा पानी है, तुम पानी की मांग करो और मैं कहूं कि तुम्हारे पास जो है वो दो, तब मैं पानी दूंगा, तुम क्या करोगे?
जो है वो दो, तब मैं तुम्हें पानी दूंगा, तो तुम क्या करोगे? बोले सब कुछ सौंप करके पानी लूंगा। बोले क्यों? अगर पानी नहीं पीऊंगा तो प्राण निकल जाएंगे, और प्राण ही निकल जाएंगे तो इन सबका करूंगा क्या? इसलिए मैं सब कुछ सौंप करके पानी लेना पसंद करूंगा। संत मुस्कुराए और उसे बोध देते हुए उन्होंने कहा, बस इतना ही तो मैं तुम्हें कहता हूं, तुम्हारी सारी संपत्ति की कीमत एक लोटा पानी भर ही तो है, और क्या है? क्या है कीमत बोलो? एक लोटा पानी है ना, और क्या है? न मेरा एक होगा न तेरा लाख होगा, न मेरा एक होगा न तेरा लाख होगा, तेरा भी राख होगा मेरा भी राख होगा, सब कुछ खाक होगा, है ना? समझो तो क्या करो, अर्थ को जीवन निर्वाह का साधन मानो और उसे परमार्थ में नियोजित करो ताकि अनर्थ से बचा जा सके। पैसा पाके चार स्थितियां बनती, एक शक्ति, दूसरी आसक्ति, तीसरी भक्ति और चौथी विरक्ति। क्या बताया? पैसे के पाकर चार स्थितियां हैं, शक्ति, आसक्ति, भक्ति और विरक्ति। पैसा पाया और वो उसके अंदर गुरूर आ गया, वो उसे अपनी शक्ति मान बैठा, उसे अपनी ताकत मान बैठा, तो वो प्राय अपने पैसे से रुआब झाड़ता है, पैसे को ही अपनी बहुत बड़ी ताकत मानने का भ्रम पालकर अभिमानी बन जाता है। ऐसा व्यक्ति कई बार अमानुषिक प्रवृत्तियों का आदि बन जाता है, उसका व्यवहार असामान्य हो जाता है और उसके चिंतन का स्तर बड़ा निम्न हो जाता है। पैसा पाकर के केवल उसे शक्ति मान लेना मनुष्यता से नीचे आ जाना है। फिर दूसरे नंबर पर आसक्ति, तो वो तो सोचता है पैसा, पैसे ही सब कुछ है। अब वो पैसे का यूज नहीं करता, पैसे को बढ़ाने की कोशिश करता है, बस मेरा ये है, मेरा ये है, मेरा ये है, मेरा ये है, उस चक्कर में लगा रहता है। पहले पैसे को अपनी शक्ति मानता है तो दूसरों से होड़ होती है, कोई उससे मुझसे अधिक ना पा पाए, मुझसे ज़्यादा शक्तिशाली ना बन जाए, और जब है तो उससे इस भांति चिपक जाता है, न उपयोग कर पाता है न उपभोग कर पाता है, चिपक करके बैठ जाता है। गुरुदेव ने ऐसे लोगों के लिए एक बहुत सुंदर संदेश दिया अपने हाइकू से। कुंडली मार कंकर पत्थर पे क्या मान बैठे, कुंडली मार कंकर पत्थर पे क्या मान बैठे। हाइकू एक कविता होती है जो तीन पंक्तियों की होती है, जिसमें पहले पांच अक्षर, दूसरे में सात अक्षर और तीसरे में पांच अक्षर। गुरुदेव के सैकड़ों हाइकू और बहुत गहरे बोधप्रद। वो कह रहे कुंडली मार कंकर पत्थर पे, जिन्हें तुमने धन पैसा संपत्ति मान रखा है, वो कंकर पत्थर ये छूट जाना है। क्या मान करके बैठे हो, साथ लेकर के जाओगे। लेकिन मनुष्य की आसक्ति उसे ऐसे ही उलझा के रखती है, तो ये कोई काम में नहीं आता, उसे यूं ही रखता, बर्बाद कर बैठता है। जीते जी पैसे के पीछे परेशान होता है और मरणोपरांत भी अपनी दुर्गति कर लेता है। शक्ति और आसक्ति दोनों त्याज्य है, वर्ज्य है, हमारे लिए अहितकर है। तीसरा चरण है भक्ति, जो उपादेय है, आलंबनी, अनुकरणी है। अगर तुम्हारे पास अर्थ है, तुम्हारे पास पैसा है, तो तुम भक्ति में लगो, प्रभु की सेवा में लगो, श्रद्धा भाव से समर्पित हो जाओ, तुम्हारे जीवन का काया कल्प हो जाएगा। जिसके मन में भक्ति होती है उसके जीवन में विनम्रता भी आ जाती है, उसके व्यवहार में शालीनता भी हो जाती है, वो चीज़ों को परमार्थ में नियोजित कर देता है। बंधुओं, हमारे भारत की परंपरा की विशेषता देखो।
कोई चीज जब आप स्वयं भोगते हो और दूसरों को दो तो उसे जूठन माना जाता है। बोलो, कुछ खा लो और किसी दूसरे को दो तो जूठन है ना? हाँ, और उसे ही अगर अपने इष्ट को अर्पित करके बांटा जाए तो क्या हो गया? बात समझ में आ रही है? अपनी संपत्ति का निजी स्तर पर भोग करोगे तो वो जूठन है, और परमार्थ से जोड़ करके करोगे तो प्रसाद है। जूठन को प्रसाद बनाइए। शक्ति और आसक्ति से ऊपर उठकर भक्ति में रम जाइए। ये जीवन का मर्म है और यही हमारा धर्म बनना चाहिए। और चौथी स्टेज है विरक्ति। पैसा है लेकिन मेरा नहीं है, उसमें रंच मात्र आसक्ति नहीं, ये तो हाथ का मैल है, आज संयोग से मेरे पास है, कल रहे न रहे, मेरा तो एक परमाणु भी नहीं है। संयोग से मेरा मेरे पास है पर मेरा नहीं है। स्वामित्व का भाव नहीं, कस्टोडियन बनकर के जीना, मिल्कियत के साथ नहीं। यदि पैसा पाकर ऐसी विरक्ति के संस्कार आ गए तो तुम धनाढ्य हो जाओगे, धनांध नहीं बनोगे। दो स्थिति है, एक धनाढ्य होने की और दूसरा धनांध होने की। दोनों के पास पैसा होता है। धनांध के पास पैसा हो सकता अपेक्षाकृत कम भी हो, पर उसको धन का अभिमान और आसक्ति ज्यादा। जो शक्ति और आसक्ति में जीते हैं वो धनांध होते हैं। उन्हें अपने पैसे का बड़ा गुरूर होता है और उस गुरूर में और किसी का मूल्य ही नहीं आंकते। धन के साथ आसक्ति और अभिमान मनुष्य को धनांध बनाकर उसका अधः पतन करते।
लेकिन दूसरा स्तर है धनाढ्य, जो धन पैसे को पाने के साथ उदारता से संपन्न हो, वो धनाढ्य है। जिसके पास धन होने के साथ उदारता है वही धनाढ्य है, और धनाढ्य है उसका ही जीवन धन्य है। ध्यान रखो, धन पाए हो, उदार बनो, जीवन को धन्य करो, अन्यथा एक दिन तुम्हारा निधन तय है। निधन तो होना ही है ना, उसमें कोई संशय है? चलो जाओगे एक दिन तो मरना ही है, उसका कोई ठिकाना नहीं। तो तुम धन संपन्नता के साथ साथ उदारता को आत्मसात करो, और ये उदारता तभी होगी जब अंदर से विरक्ति के संस्कार होंगे, जो तुम्हारे मन में वो अनुरक्ति नहीं होने देगी। ठीक है, आज पैसा है, कल रहे न रहे, उस तरीके से जीवन जियो। मेरे संपर्क में एक ऐसे सज्जन है जो पैसे के बाद भी विरक्ति की प्रतिमूर्ति, भारत में नहीं रहते, मोंटे कार्लो में रहते हैं। मोंटे कार्लो दुनिया के रईसों का देश है, बहुत छोटी सी आबादी है और सब अरब खरब पति हैं। वो व्यक्ति जब मेरे संपर्क में आए, नियमित मुझे सुनते हैं, अभी भी सुन रहे होंगे, उन्होंने पहली बार आने के बाद मुझसे कहा, महाराज चैनल के माध्यम से आपको सुना, मेरे जीवन की दिशा बदल गई, अब आपके चरणों में आया हूँ, अभी तक मैंने बंद किया, अब निर्जरा करना चाहता हूँ, निर्जरा के मार्ग में रखता हूँ। और आप सब सुन के आश्चर्य करोगे, उस व्यक्ति का पूरा जीवन बदल गया और उन्होंने अपने भोजन पानी, रहन सहन सब में परिवर्तन कर दिया। उनने भोजन के संबंध में एक दाल और दो सब्जी तक अपने को सीमित कर लिया और कपड़ों के संदर्भ में पांच जोड़ी गर्मी के और चार जोड़े सर्दी के कपड़े तक अपने आप को सीमित कर लिया। ऐसा व्यक्ति जो रोल्स और विंटले कार को मेंटेन करता है, जो आदमी हजारों करोड़ का धनी है, वह भी ऐसी विरक्ति में जीता है। और उस व्यक्ति ने मुझसे कहा, महाराज मैं मानता हूँ ये पैसा अपना है कहाँ जो मैं उसके प्रति राग करूँ, मेरी कुछ टेक्निकल समस्याएं हैं महाराज, जिस दिन पूरी होगी संतान को जो सौंपना है सौंपूंगा और बाकी सब परमार्थ में नियोजित करना चाहता हूँ, आप आशीर्वाद दो।
बहुत बिरले लोगों में ऐसा भाव होता है, ऐसे लोग भी। तो शक्ति और आसक्ति से मुक्त होकर भक्ति और विरक्ति के संस्कार जगाइए, तब अर्थ अर्थ पाएगा, वो सार्थक होगा, अन्यथा अनर्थ बन जाएगा। दूसरी बात पदार्थ की है। पदार्थ क्या है? अंतहीन मृग तृष्णा में दौड़ाने वाला, भटकाने वाला सबल कारक। पदार्थ के माध्यम से न तो आज तक किसी को स्थायी शांति मिली है, न मिल सकती। एक भटकाव है मृग तृष्णा का, जिसमें आश्वासन है, अनुभूति नहीं। थोड़ा और, थोड़ा और, थोड़ा और, थोड़ा और, लेकिन थोड़ा और, थोड़ा और, थोड़ा और का कोई छोर नहीं होता। होता है क्या? कितना भी जोड़ दो उसका अंत नहीं। ये अनुभूत सत्य है, है कि नहीं बोलो? हाँ है ना? तो इस सत्य को पहचानो, यही यथार्थ है। कल मैंने यथार्थ के लिए चार बातें आप सबसे कही थी, कल ही बोला था ना। जिसने जन्म लिया उसकी मृत्यु सुनिश्चित है, ना हम कुछ लेकर आए हैं ना लेकर जाएंगे, ना कोई हमारा है ना हम किसी के हैं, और जो हम करेंगे वही भरेंगे। ये यथार्थ है ना। जिस दिन इस यथार्थ को आत्मसात कर लोगे जीवन परमार्थ से जुड़ जाएगा, और जिस दिन परमार्थ से जुड़ोगे उसी दिन तुम्हारा जीवन सही अर्थ पाएगा, जीवन सार्थक हो पाएगा। पदार्थ का व्यामोह छोड़ना है तो परमार्थ से जुड़ो, और परमार्थ से जुड़ना है तो यथार्थ को पहचानने की कोशिश कीजिए। ये अंतर में घटना चाहिए। यदि ये सब कुछ घटित हो गया तो हमारा जीवन धन्य हो गया, ऐसा समझना चाहिए। लक्ष्य बनाइए, मुझे परमार्थोन्मुखी बनना है।
घनश्याम दास बिरला, भारत के बड़े धनपति। भारत में दो ही नाम याद किए जाते थे, टाटा और बिरला। दोनों ने व्यावसायिक जगत में अपना परचम फहराया, लेकिन इसके साथ-साथ ये धार्मिक भी थे। घनश्याम दास बिरला ने अपने बेटे बसंत बिरला को एक पत्र लिखा था, कुछ वर्षों पहले वायरल हुआ, मेरे पास उसकी ओरिजिनल प्रति भी है। आप लोगों को याद है उसमें उन्होंने क्या लिखा था? आज के संदर्भ में मैं उसे इस भाव से सुनाना चाहता हूं कि आज की पीढ़ी भी अपनी संतान को ऐसी सीख और प्रेरणा दे सके। उस पत्र का जो मजमून था और विवरण था, उसे देखकर कोई कह नहीं सकता कि एक उद्योगपति पिता अपने उद्योगपति युवा पुत्र को लिख रहा है। उस पत्र में जो कुछ है उसे देखकर तो यही लगता है कि जैसे कोई संत अपने उद्योगपति भक्त को संदेश दे रहा है, उपदेश दे रहा है। क्या लिखा? चिरंजीव वसंत, यह पत्र मैं तुम्हें लिख रहा हूं, ध्यान से पढ़ना और मनन करना, अनुभव की बातें लिख रहा। हमारे पास जो धन है, अच्छे साधन है, ये सब जनता की धरोहर है। इसे अपने लिए कम, सेवा कार्य में उपयोग करना। ध्यान रखना, भरत ने सेवा की थी और रावण ने उसका उपभोग किया था। धन सदा रहने वाला भी नहीं है, इसलिए इनका सदव्यय करना, इन्हें, इन्हें संतान को न सौंपना, इन्हें जनता के हित में लगाना। सबसे पहली बात, हमारे पास जो धन है, अच्छे साधन है, उसका सेवा के कार्य में उपयोग किया जाए तब तो ठीक, अन्यथा ये शैतान की औजार है। धन एक शक्ति है, इसके सद्भाव में इसका मद भी हो सकता है, इसका ध्यान रखना। क्या गहरी बात कही। अपनी संतान को भी अच्छी सीख देना, अन्यथा वे अपनी संतान को भी अच्छी सीख देना ताकि वे भी सेवा के कार्य में लग सके, अन्यथा वे सब व्यापार और संपत्ति चौपट कर देंगे।
नित्य मेहनत करना, परिश्रम करना। जो परिश्रम नहीं करते वो ढंग से काम नहीं कर पाते। भोजन को औषधि समझकर ग्रहण करना, ये क्या है? ये तो सब जगह वायरल हुआ है, आप सब इसको देख सकते हैं। एक एक शब्द बड़े गंभीर अर्थप्रद है। पत्र को पढ़कर एक ही बात लगता है कि ये पत्र एक भक्त उद्योगपति, एक विरक्त उद्योगपति नहीं, अपने एक युवा पुत्र को संबोधने के लिए लिखा है। काश हर माँ बाप अपनी संतान को ऐसे संस्कार दे तो वो भटक नहीं सकते। आज आप अपने बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा लग्जरियस साधन देने के लिए तत्परता दिखाते हो। आप अपने बच्चों को अधिक से अधिक पैसा और पावर दिखाने की कोशिश करते हो, देने की कोशिश करते हो, लेकिन आप अपने बच्चों को उत्तम सीख कितनी देते हो? मेरे सामने एक बार एक बड़े उद्योगपति थे, उद्यमी, जिनका भारत और अमेरिका में बड़ा कारोबार। अपने बेटे को, दोनों बेटे को मेरे पास दर्शनार्थ लाए। दोनों जवान बेटे और कारोबार में बराबरी से भागीदारी देने वाले। उनने बेटों को मेरे सामने कहा, बेटा देख, मेरे पास जो धन और संपत्ति है इसे मैं चाहूं तो तुझे दे सकता हूं। मेरे पास जो धन और संपत्ति है इसे मैं चाहूं तो तुझे दे सकता हूं, पर मेरा जो पुण्य है ना, उसे मैं चाह करके भी तुझे नहीं दे सकता, उसे तुझे खुद अर्जित करना पड़ेगा। ये जीवन की कितनी बड़ी सच्चाई है। आप अपनी संतान को ऐसी सीख दे पाते हैं? अरे पहले खुद तो वो सीख जगाओ तब तो दोगे। यथार्थ को सामने रखो, जीवन के सत्य को सामने रखो और उसी अनुरूप अपना लक्ष्य बनाकर आगे बढ़ो, तब हम अपने जीवन में सार्थकता घटित कर पाएंगे और जीवन को उसके चरम परम उपलब्धि से जोड़ पाएंगे। तो ये लक्ष्य हमारे भीतर होना चाहिए। हम अर्थ और पदार्थ के व्यामोह से मुक्त होकर जीवन के यथार्थ को समझते हुए परमार्थ में अपने आप को नियोजित करें, जिससे इस अर्थहीन जीवन को अर्थ दिया जा सके, इसे व्यर्थ होने से बचाया जा सके। जो दे सके व्यर्थ को अर्थ, जो दे सके व्यर्थ को अर्थ, वही सिद्ध वही समर्थ। सब कोई सिद्ध और समर्थ बन सके, इस भाव के साथ बंधुओं, उदयनगर का आज ये दूसरा दिन है। आज शाम को वैभव नगर में जिस संत निवास का निर्माण हुआ है उसका उद्घाटन होगा और सायंकालीन शंका समाधान वैभव नगर में ही होगा। और कल प्रातः गोकुल नगर मंदिर के दर्शनार्थ हम लोग जाएंगे, जिस मंदिर का पंचकल्याणक होना है। 18 से 23 तारीख तक पंचकल्याणक भव्यता के साथ मोताबाग में, मोता भवन में आयोजित है। आप उसमें लाभान्वित होंगे। सिद्ध चक्र विधान की जानकारी तो आपको मिली है। और उसके बाद कल प्रातः काल का प्रवचन इसी स्थान में होगा। एक कार्यक्रम और जुड़ेगा, वो शाम को आपको बता दिया जाएगा। और आज हम लोग ब्रजेश्वरी मंदिर के दर्शन करके आए और अपने क्या नाम है? राजीव भाई पार्षद बोल रहे हैं, वहाँ के संत निवास का भी शुभारंभ आपके कर कमलों से हो जाए। समय के अनुकूलता देखते हुए शाम को उसकी जानकारी आपको दी जाएगी। ये सारे कार्यक्रम कल का प्रातःकालिक प्रवचन यहीं होगा, उसमें कोई सोचने की बात आप सबके लिए नहीं है। और आने वाले समय में सिद्ध चक्र महामंडल विधान, जिसकी भव्य शुरुआत 7 तारीख से प्रारंभ होगी, घट यात्रा से रथ यात्रा तक, और 15 तारीख को होने वाली विशाल 108 रथ यात्रा, जो भारत के इतिहास में नहीं पूरे संसार के इतिहास में पहली बार होने जा रहा है, आप सब उसमें पूर्ण उमंग उत्साह के साथ जुड़े। अष्ट दिवसीय सिद्ध चक्र विधान और उसके बाद 17 तारीख को होने वाले आचार्य महाराज के आचार्य पदारोहण दिवस और मध्याह्न के पिच्छी परिवर्तन के कार्यक्रम का भरपूर लाभ लें। समय आप सबका हो गया, यहीं पर विराम। ओम ह्रीं असिया उषा नमः। ओम ह्रीं असिया उषा नमः।
ओम ह्रीं असिया उषा नमः। ओम ह्रीं असिया उषा नमः।
ओम ह्रीं असिया उषा नमः। ओम ह्रीं असिया उषा नमः।
ओम ह्रीं असिया उषा नमः। ओम ह्रीं असिया उषा नमः।
ओम ह्रीं असिया उषा नमः। ओम ह्रीं असिया उषा नमः।
ओम ह्रीं असिया उषा नमः। ओम ह्रीं असिया उषा नमः।
ओम ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः। ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः। ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः। ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः। ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः। ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः। ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः। ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः। ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः। ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
ॐ ह्रीं असिया उषा नमः।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे गुणायतन परिवार।